नमस्कार दोस्तों आज मैं आपने वीडियो के जरे बताने जानी पांच दिन लगातर खाले बस ये पत्ता जीवन में कभी नहीं आएगा हार्ट अटेक प्यारे दोस्तों करीपत्ता भात्य खानपान का एक मैत्पून इस है इसे इसकी सुगंद के लिए जाना जाता है बोजन में इस्तमाल के अलवा इन पत्तों का प्रयोग हरबर मेडिसिन में भी किया जाता है करीपत्तों में विटामिन A, B, C, कैलसियम, प्रोटीन, एमिनो एसीड, फास्पोरस, फाइबर और आयरन का समरत स्त्रोथ होता है अलाकि करीपत्ते के स्वास्ते लाब इसमें मोजुद अलकोलाइट के कारण होते है ड्यपत्ती की समश्या, अपने महथपुन गुनों के अलावा, कही तरह के रोगों के इलाज के लिए भी करीपत्तों का प्रयोग किया जाता है आप गिले या सुके रूप में इन पत्तों का प्रयोग कर सकते हैं मार्केट में करीपत्तों का एंसेसियल ओयल भी उपलाप दोता है जिसका इस्तमाल कर आप अपने रोक से मुक्ति पा सकते हैं यदि डायप्टीज की समझे है और आप ब्लेट स्यूगर के स्थरक को नैचुरल तरीके से नियंतरन में रखना चाहते हैं तो अपने आर में करीपत्तों को सामिल करें इसके अलवा करीपत्ता कार्वोईडरेट और मेटाब्लोजिम को प्रभावित करता है और तनाव को भी कम करने में मदद करता है एंटिबैक्टीरियल गुनों के कारण यह आपको तवचा के संकर्मन से भी बचाता है कम करें हार्ट अटेक का खत्रा कड़ी पत्ते में हमारे सरीर के बलड कोलेस्टोल को कम करने की छमता होती है जिसे हम दिल की बिमारियों से दूर रह सकते हैं सायद आप जानते हैं कि सरीर की oxygenative cholesterol खराब cholesterol को बनाने में मदद करते हैं जिससे heart attack का खतरा भढ़ जाता है गडी पत्ते में antioxidant गुन होते हैं जोकि cholesterol का oxygen current करते हैं जोकि cholesterol को oxygen करन होने से रोकते हैं जिससे सरीर में खराब cholesterol की मात्रा बढ़ नहीं पाती इस तरह से यह हमें दिल से जुड़ी परेशानियों से दूर रखते हैं कोशिकाओं की मरमत करीपत्ते कार्बोजोल एलकोलाइट से सम्रद होते हैं जिनमें एंटियोक्सिडेंटिव गुण मोजूद होते हैं यह गुण आपके सरीर की कोशिकाओं को फ्री रैडिकल्स के कारण होने वाली छटी से बचाने का काम करते हैं प्यारे दोस्तों करीपत्ता एंटियोक्सिडेंट का चस्त्रोत होता है जो आपको रोगों से बचाता है वजन गटा है यदि आप वजन गटा ना चाहते हैं तो अपने आर में करीपत्तों को सामिल करें यह पत्ते सरीर को अंधुरोनी रूप से साफ करने में मदद करते हैं और हानिकार विशेले परदार्तों को अटाने का काम करते हैं ये पत्ते सरीर में आवांचित वसा और कार्बोहाइडरेट को भी जलाते जिसे वजन कम होता है गुड कोलेस्टरॉल बोजर में करीपत्तों का प्रयों करके LDL यानि खराब कोलेस्टरॉल को कम कर सकते हैं इससे हिर्दे रोगों से भी बचा जा सकता है प्यारे दोस्तों करीपत्ता खराब कोलेस्टरॉल को कम करता है या अध्यन चुओं पर करके सही साबित हुआ है हलाकि जब कोलेस्टरॉल के सर को कम करने की बात आती है तो व्याम के मैत्तों को आप हाला कि जब कोलिस्टोल के स्थर को कम करने की बात आती है तो व्याम के मैतु को नजर अंदाज ना करें करीपत्ता पेट के लिए भी उप्योगी होता है जो अपत से बचाता है इसमें आइरन वे फोलिक एसिड पाए जाते हैं फोलिक एसिड आइरन को अब्जोर्ब करने में मदद करते हैं घाव और जलन प्यारे दोस्तों करीपत्ता एंटि ओक्सिडेंट से बरपूर होता है करीपत्ता घाव और जलन को ठीक करने की प्रक्रिया में तेजी से काम करता है और इसे जल से जल ठीक करता है इसमें जिवानु रोधी गुणों होते हैं जो नयकेवल घावों को जल्दी भरने में मदद करते हैं बल्कि संकर्मन के खत्रे को भी कम करते हैं बालों के लिए उपयोगी करीपत्ता बालों को मजबूत बनाता है इसमें विटामिन B, 6 होता है जो बालों को जणने से रोकता है हेर ओयल में करीपत्ती पाउडर मिलाकर इसका लाब लिया जा सकता है हेर ओयल में 8-10 करीपत्तों को बालने तेल ठंडा होने के बाद बोतल में भरकर रख ले नियमित प्रयोग से आपको काफी लाब होगा त्यारे दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार दोस्तों, जय हिंद